नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
Redmi S2.
पर म्यूज़िक ऐप के प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर जो है सॉल्यूशन बताने वाला हूँ, ठीक है। तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि आपको जो है बाय डिफ़ॉल्ट एक म्यूज़िक ऐप मिल जाते हैं आपके डिवाइस पर। तो वो जो म्यूज़िक ऐप है काम नहीं करते हैं, या तो फिर आप उसमें कुछ भी आ, गा, गाना जो है प्ले नहीं कर पाते, या तो फिर गाना जो है सर्च करते नहीं मिलते, ठीक है। किसी भी तरह का एरर प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देख लेना, मैं आपको शो करके बताऊंगा आपको क्या-क्या करना होगा, कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, ठीक है। तो वो सब मैं आपको इस वीडियो पर बताने वाला हूँ। अगर आपको प्रॉब्लम सॉल्व करना है तो वीडियो को पूरा ज़रूर देख लेना। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक जरूर करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाके जा, मिल जाएगा, जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं यहाँ पर कैसे हमें सॉल्व करना है म्यूज़िक ऐप के प्रॉब्लम को। सबसे पहले तो दोस्तों आप ऐप को जो है एक बार अपडेट करके देखिए। ऐप अपडेट करने के लिए दोस्तों आपको ऐप के अंदर पे जाना होगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ ऊपर जो आपको तीन लाइन दिखाई दे रहा है ऊपर में, उसमें क्लिक करना है और सेटिंग पर जाना है। और दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा अपडेट ऑटोमेटिकली का ऑप्शन। तो उसमें जाके दोस्तों आप जो है यहाँ पर ऑटो अपडेट सेलेक्ट कर ले या तो फिर अपडेट ही डायरेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो ऐप को अपडेट वगैरह करने के बाद दोस्तों आप चेक करके देखिए, अपडेट के बाद फिक्स हो जाते हैं प्रॉब्लम तो अच्छी बात है, लेकिन दोस्तों अपडेट के बाद भी अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर और स्क्रॉल डाउन करके ऐप्स को ओपन करें और उसके बाद मैनेज ऐप, मैनेज ऐप पर जाके दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च करना है म्यूज़िक, तो ये रहा। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, आपको फोर्स स्टॉप करके ओके करना है। उसके बाद क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा करके ओके कर देना है, ठीक है। तो ये करने के बाद दोस्तों आप जाइएगा परमिशन सेटिंग पर, तो स्टोरेज परमिशन को अलाउ कर देना है बस। उसके बाद डिवाइस को रिस्टार्ट वगैरह कर ले और चेक करके देखिए प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा, ठीक है। तो सिंपल सा मेथड है, फॉलो कर लीजिए, आपको कोई भी दिक्कत दोबारा से नहीं होगा। और दोस्तों आजकल तो वैसे भी आपको बहुत सारे म्यूज़िक एप्लीकेशंस मिल जाएगा। तो अगर दोस्तों ये एप्लीकेशन काम नहीं भी करते तो आप प्ले स्टोर से जाके कुछ दूसरा जो है म्यूज़िक एप्लीकेशन आप इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। जियो सावन आपको मिल जाएगा, उसके बाद विंक म्यूज़िक है, ठीक है, स्पॉटिफाई भी आपको मिल जाएगा। तो काफ़ी सारे एप्लीकेशन है जिनको आप यूज़ कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.